नमस्कार दोस्तों, आज है फर्स्ट अगस्त और बरसात के मौसम में भी हम Adenium को बीज से, सीड से ग्रो कर सकते हैं। तो मैंने मैं आपको इस वीडियो में पूरा मतलब अपडेट के साथ आपको दिखाऊंगी कि किस तरीके से मैंने बीज से, सीड से Adenium को ग्रो किया है। तो देखिए जैसे क्या होता है कि ये आप, ये सारे जो प्लांट आप देख रहे हो ये पूरे अच्छे से पूरे बरसात भर बारिश में, तेज़ बारिश हो चाहे जो हो, मेरे छत पे ही रहते हैं जितने भी Adenium बड़े प्लांट हैं। लेकिन ये जो छोटा सा आप बच्चे देख रहे हो, बिल्कुल सीडलिंग्स देख रहे हो छोटी छोटी सी, <clears throat> तो ये इसको जो है मैं जब तेज़ बारिश हो, होने वाली होती है या ज़रा सा मुझे लगता है कि हाँ भाई बादल बादल आ रहे हैं और मैं भूल ना जाऊँ कुछ है, तो मैं इसको फिर अंदर रख देती हूँ। ये कुछ अपडेट आपको जो मिल रहा है, ये जो देख रहे हैं आप, ये करीब बीस दिन के बाद का रिज़ल्ट है। तो <clears throat> और बाकी जो मेरे ये प्लांट हैं ये तो सब सीड से ग्रो किए हुए हैं, लेकिन इस जो अभी मैंने उगाया है ना, उसमें ख़ास बात ये है कि ये मेरा हाइब्रिड वाला ये है Adenium. इसमें मल्टी पेटल में मैं इसकी स्क्रीन पे ढूंढूंगी, अगर पिक्चर होगी तो मैं डाल दूंगी। तो वो उसमें भी सीड पॉट निकल आया था, सीड पॉट जो निकला था उसी से मैंने ग्रो किया। आप देखते हैं कि किस तरीके का जब फूल आएगा। तो देखिए मैंने क्या किया है, इसकी मिट्टी के लिए क्या किया है, किस तरीके से तैयार किया है। इसका जो पॉटिंग मिक्स है, पॉटिंग सॉइल है, उसमें आ, मतलब मिट जो ये होता है ना, को जिस भी चीज़ में मैं ग्रो करती हूँ उसको क्या करती हूँ कि पहले गीला कर लिया मैंने, ठीक है, और उसमें कोकोपीट में मिट्टी मैंने डाली, मतलब मैंने कोकोपीट जैसे आधा आधा ले लिया, आधा कोकोपीट और आधा मिट्टी नॉर्मल, और कुछ नहीं, बस इतना डाल ले करके और इस तरीके से करीब आधा आधा इंच के आसपास मैंने सीड को इसमें लगा दिया है। और इसमें कोई खाद नहीं अभी जाएगी, कुछ नहीं ऐसे जाना देना है इसमें। और अभी मैं क्या फंजीसाइड दूंगी वो भी आपको मैं दिखा दूंगी, इसमें क्या डालने वाली हूँ, क्योंकि देखो बरसात है और बरसात में जो है फंगस लगने का भी डर बहुत रहता है, ठीक है। तो ये देखिए कुछ इस तरह से मैंने किया है। और इसके बाद मैं इसमें अभी क्या करने वाली हूँ, ऊपर से जैसे ऊपर से तो मैंने जो नीचे मिट्टी लगाई थी जो थी कोकोपीट वो तो गीली थी, और ऊपर से एक लेयर और मैं कोकोपीट की इस तरह से डाल लगा दे रही हूँ। बरसात में बारिश में नहीं रखना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है, मतलब तेज़ बारिश हो रही है तो नहीं रखना। बस एक कटोरी में मैंने इस तरह से देखिए वो पानी ले लिया, पानी में एक चम्मच हल्दी डाल करके और ऊपर से मैं इस तरह से लगा दे रही हूँ, ठीक है। तो बस इस तरह से। और इसके बाद अब ये देखिए कुल बीस दिन का रिज़ल्ट है। तो मिट्टी ये देखो ऊपर से सब सूख गई है, कोई दिक्कत नहीं है। शाम को भी इसमें पानी दिया जा सकता है, कल भी मैं दे सकती हूँ पानी, कोई ज़रूरी इतना नहीं है। पर हाँ, बहुत जब भी कोई सीड हम ग्रो करते हैं तो बहुत तेज़ धूप में एकदम सीडलिंग्स नहीं रखते हैं और ना तो सूखने देते हैं, ड्राई भी नहीं होने देते, क्योंकि अभी ये छोटे बच्चे हैं एकदम, ये बहुत ज़्यादा कोई भी हार्श, कोई भी तेज़ चीज़ बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। तो अभी देखिए मैंने अंदर रख दिया है, कुछ पता नहीं अगर मान लो बारिश हो गई हो, मैं नहीं इसको अंदर कर पाई, कुछ है तो ख़राब हो जाएगा। तो बस इस तरह से छोटी सी बस आपको ध्यान रखना है छोटी छोटी बातों का, बाकी आपके आराम से सीड्स ग्रो हो सक जाएंगे, Barsat में भी हो जाते हैं Adenium के। और जब रिपोर्ट करूँगी, अभी तो नहीं रिपोर्ट करूँगी, अभी थोड़ा ये बड़ा और होंगे क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा छोटे हैं, अभी नहीं करूँगी रिपोर्ट, ठीक है। जब करूँगी तो वीडियो भी शेयर कर दूँगी, उस आपको अच्छा लगे वीडियो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा मेरे चैनल को अगर नहीं किया। ये देखिए दोस्तों, ये सेंसेवेरिया के फ्लावर अभी मैंने दो तीन दिन पहले इसका वीडियो शेयर किया था, इसको रिपोर्टिंग का। तो चलिए मिलती हूँ फिर से आपसे, thank you.